नमस्ते बच्चों, आज के वीडियो में हम देखेंगे अनुच्छेद लेखन। अनुच्छेद लेखन मतलब कि कोई भी हमें गिवन टॉपिक पे एक पैराग्राफ लिखना है। तो हमारे यहाँ पे जैसे क्वेश्चन क्या है, विद्यालय का खेल उत्सव विषय पर सहायक बिंदुओं की सहायता से हमें 40 से 50 शब्दों में एक अनुच्छेद लिखना है। तो सहायक बिंदु कौन-कौन से हैं, मतलब कि जो हमें हेल्पिंग पॉइंट्स दिए हैं उसके बेस पे लिखना है। खेल उत्सव का प्रारंभ यानी स्टार्टिंग लिखना है कैसे होती है, फिर खेल उत्सव में होने वाली तैयारियां उसकी प्रिपरेशन कैसे करते हैं, और खेल उत्सव में होने वाले कार्यक्रम और समापन मतलब उसमें जो प्रोग्राम्स होते हैं और उसकी एंडिंग कैसे होती है, हमें इस बेस पे एक पैराग्राफ लिखना है। तो जैसे यहाँ पे हमने लिखा है कि मेरे विद्यालय का नाम द इंडियन हाई स्कूल है। मेरे विद्यालय में वार्षिक उत्सव दिसंबर माह में आयोजित किया जाता है। फिर है वार्षिक उत्सव में विभिन्न प्रकार की वार्षिक उत्सव में विभिन्न प्रकार की प्रतियोगिताएं आयोजित की जाती हैं। फिर जैसे कौन-कौन सी प्रतियोगिताएं आयोजित की जाती हैं, एकांकी मतलब एक नाटक होता है, प्ले, नृत्य कला, डांस, संगीत, म्यूज़िक, भाषण यानी स्पीच, डिबेट और कविता पाठ यानी कि पोयम, काव्य मंचन जो होता है इसे हम बोल सकते हैं, और या कि फिर आप लिख सकते हो कविता पाठ इत्यादि कार्यक्रम होते हैं और ये सब रखे जाते हैं। फिर क्या वार्षिक उत्सव की तैयारी, हम तैयारी कैसे करते हैं ये भी लिखना है। तो वार्षिक उत्सव की तैयारी जो है एक महीना पहले से ही होने लगती है। और कार्यक्रम का आरंभ कैसे, स्टार्टिंग कैसे होती है, सरस्वती वंदना से तथा मुख्य अतिथि यानी जो चीफ गेस्ट होंगे उनके स्वागत, उनका वेलकम करके कार्यक्रम की स्टार्टिंग होती है, उसके साथ किया जाता है। फिर वार्षिक उत्सव रखने का मुख्य उद्देश्य जो मोटिव क्यों है वह है विद्यालय में पूरे वर्ष होने वाले कार्यक्रमों से अवगत कराना, यानी कि पूरे एक्टिविटीज़ जो भी पूरे साल भर होती है उसकी उन सब के बारे में बताना इसका मोटिव है। और जिससे विद्यार्थियों का जो है ना मनोबल बढ़ता है, उनका कॉन्फिडेंस बढ़ता है और उनमें प्रतिस्पर्धा की भावना भी पैदा होती है। प्रतिस्पर्धा मतलब होता है उनमें कंपटीशन की फीलिंग्स भी आती है। और इसके बाद क्या, वार्षिक उत्सव में विद्यालय के कार्यक्रमों और छात्रों की उपलब्धियों का सुंदर वर्णन किया जाता है। तो इस तरह से आप लिख सकते हैं कोई भी अनुच्छेद और आप इसे पढ़िए, समझिए। हम फिर मिलेंगे आपको एक दूसरे वीडियो में, तब तक टेक केयर, बाय बाय।